हेलो फ्रेंट माई यूटूब चैनल हैनुबर की इसमाद में आपको स्वागत है आज मैं फिर आप लोगों को बताने आई हूं एक पर दिहल नए डिजैन में तो चलिए हम आपको बताते हैं किस तरह से यह डिजैन बनाया जाता है है तो यह ओन है वाइट ओन है मैं इसका बनाएंगे फिंक कलर कर फुद्णा लगाया जाएगा तो चलिए हम आपको बताते हैं किस तरह से बनाया गया है यह पर्दिहल इस्टार्ड करते हैं पहले पथी हम बनायेंगे थोड़ा से पहले हम पट्टी बना करके आपको बता देंगे किस तरह से पट्टी बनता है तो चलिए हमा शुरू करते हैं पट्टी बनाना तो यहाँ पर हम सिक्री ले लिए हैं यहाँ पर हम 10 सिक्री लेंगे पहले दस सिक्री लेने के बाद, ये देख़ूँ दस सिक्री ले रहे हैं और यहाँ पर हम लॉंग बनाएंगे लॉंग आपको बनाना यहाँ पर चार लॉंग बनाएंगे यह दो लंग हुआ यह तीन हुआ आप दो सिक्री ले करके यहां पे दो लंग देंगे जहां दे में औरी यह दे रहे हैं फिर उसके दो सिक्री लेंगे उसके बाद फिर लंग बनाएंगे उसमें इधर भी चार लॉंग रहेगा उधर भी चार लॉंग रहेगा तो देखे किस तरह सच्छाना किया है पट्टी यह देखिए फिर इसको पल्टा करके तीन सिक्री लेंगे उसका लॉंग बनाएंगे फिर चार लॉंग बनेगा यहां पर फिर दो सिक्री लेंगे फिर दो लॉंग लेंगे फिर दो सिक्री फिर चार लॉंग लेंगे यह देखिए किस तरह से बनाया गया है पट्टी यह देखिए ऐसे ही पट्टी बनाया जाता है तो आपको पहले पट्टी तैयार कर लेना है पूरे गेट का पट्टी गेट लड़ी अगर बनाना है तो तो इसे में हम आपको पर देखिए लब बताएंगे किस तरह से बनाया जाता है यहां पर तीन से लिए हैं उसके बाद यह दस लॉंग लिए हैं इसमें यह अंगू टिजैन है यहां पर फिर हम तीन सिकरी लेंगे फिर लोंग ले करके अंगूर बनाएंगे यह विल्फिल अंगूर के जयर से लगता है दिकने में यह दू अंगुर तयार हो गया उसके बाद फिर पट्टी में हम जुएंट करेंगे थोड़ा सब्सक्राइब करके नाप करके उसको जुएंट करना है उसके बाद फिर ता कि न भी लिए नियाएं पिर दस लोंग लेकर के अंगुर बनाएंगे अच यह देखिए दूसरा भी बन चुका है फिर उसी तरह इसको विजोएंड करेंगे आपको इसी तरह पूरे पट्टी में आपको बनाना है हम आपको इतना ही बताएंगे क्योंकि हम आपको समझा दे रहे हैं कि पूरे पट्टी में आपको इस तरह पहले बना लेना है उसके वद आधे पट्टी में पहले फूल को तयार करना है तो आधे पट्टी से फिर इसको कैसे घुमाना है वो बताने जा रहे हैं देखिए पहल दस लॉंग लेकर के अंगूर बनाएंगे तरह पूरे में लेना है पूरे कतली डिजैन बन जाएगा देखने में यह देखिए यह घर तयार हो गिया है आपको आधे पट्टी में पूरा तयार करना है धीरे धीरे घर घटता जाएगा और एक पड़ा करके इसी तरह तयार हो जाएगा देखिए इस तरह से आपको बनाना है यह पट्टी है और देखे किस तरह से बना हुआ है पड़ा यह देखिए इसी तरह से आपको बनाना है पहले पूरे पट्टी में एक लन बनाना है उसके बाद फिर आधर पट्टी में एक घड़ बनाना है पूरे तयार होने के बाद इसमें लड़ी बनाना है यह अंगूर डिजाइन दस ठुलिये हुए इसमें अंगूर उसके बाद फुतना लगा देना है यह देखिए तयार यह तयार हो गया यह देखिए कितना खुबसूरत लग रहा है दिखने में कि देखिए कितना अच्छा लग रहा है हम उमीद करते हैं यह वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी अगर आप लोगों को अच्छी लगी होगी तो जरूर लाइक कीजिए और कमेंट करके हमको बताईए कि आपको कैसी लगी है अगर अच्छी लगी हो तो जरूर हमको बताईए और लाइक करना ना और शेर जरूर किजिए ये वीडियो को और सब्सक्राइब अगर नहीं किये हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजिए क्योंकि मैं जो भी वीडियो डालूं आप तक पहुंच सके तो चलिए हम आगले वीडियो में फिर मिलते हैं मेरी नस नस में तेरा इश्क बहें फीका ना पढ़े कभी रंग तेरा जिसमों से निकल के खून कहें